देश में जहां एक ओर महिला सशक्तिकरण की बात हो रही है, लेकिन छत्तीसगढ़ में एक ऐसे समय में एक महिला निकलकर सामने आई जो महिलाओं की आवाज़ बनी। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में एक महिला है जिनसे हम बातचीत करेंगे, जो काफ़ी महिलाओं को प्रोत्साहित कर रहे हैं, महिलाओं के लिए काम कर रहे हैं। हमारे साथ फूलबासन दीदी है जो केबीसी में भी काम कर चुकी है। दीदी, आपका बहुत बहुत स्वागत है RJ न्यूज़ पर। किस तरह से देख रहे हैं आपके इस, इस काम को?
बहुत बहुत धन्यवाद, जय जोहार भाई आप मन ला। आ, ये महिला सशक्तिकरण के उद्देश्य कोई ये स्वयं के पीड़ा के कारण में ये चीज ला करना पड़ी। काबर कि एक महिला जब दर्द में रही, भूखमरी रही, अशिक्षा रही और बेरोजगारी रही और समाज के ताना रही, तो इतना सारा कष्ट सहते सहते बोले ही लगते कि मोर जैसे कई ऐसे बहनी जे वाला भी कष्ट होत होई। ये तो कभी सोचे नहीं रहे हूँ कि मैं काम कर सकथन करके, लेकिन मोला लगिस के शायद कई बार मैं अपन आत्महत्या करे बर भी निकल गई हूँ कि नहीं मोल मरना है, अपन बच्चा मोला भी माने जिंदगी जीना बेकार है करके। लेकिन वहाँ ही छोटे छोटे लइका मन के रोना चिल्लाना ये लगिस कि नहीं कुछ करना चाहिए। काबर मोर जैसे कई हजारों माँ बाप है, उमन भी अपन बच्चे मन भूखे प्यासे सुलात होई तो ओकर आत्मा का कहत होई। तो एला सोच के बस ग्यारह महिला बनाए रहे, दो मुठा चावल दो रुपया पैसा से। ये कभी नहीं सोचे रहे हो कि कुछ ये हो सकते, काम हो सकते, या महिला सशक्तिकरण में या महिला समूह में दो दो लाख से ज़्यादा महिला जुड़ जाई और इतना महिला मन का चालीस करोड़ बचत राशि हो जाई। एक अलग अलग उद्देश्य रही से मोर की एक लकड़ी ला आसानी से तोड़े जा सकते, पंद्रह बीस लकड़ी इकट्ठा बांध दे जाए तो कोई ताकत नहीं तोड़ सके, है ना।
जी।
तो वैसे ही मोर लगिस कि हम एक माँ अपन बच्चा नहीं खिला सकन, लेकिन दस माँ अपन बच्चा ला, दस माँ बन के जे बच्चा भूखे है हम दस माँ बन के खिला सकते। जो बच्चा बीमार है ओकर दस माँ बन के दो दो रुपया हम पैसा जमा करत रहेन तो हमारे पास एक सौ दस रुपया हो जाए, तो एक सौ दस रुपया में आराम से लइका ला इंजेक्शन पानी लगाए जा सकते। चावल दो दो मुट्ठा चावल इकट्ठा करें जेकर से महीना में तीन किलो चावल हमारे इकट्ठा हो जाए, जेकर से हम जे बच्चा भूखे जिकर घर खाने पिए बने है वो लइका मन ला हमन खिला सकथन। इसे एक संगठन बनाए के शुरू करे रहे हूँ दस ग्यारह महिला ला लेके, और धीरे धीरे आज उतना सारा दो दो लाख से ज़्यादा महिला मन जुड़ गए। और ये उद्देश्य अब धीरे धीरे जैसे जुड़ते गए जुड़ते गए तो इतना दिमाग में इसके नहीं नहीं अब ये काम करना चाहिए। काबर के घर में रही तो घर में खाना बनाओ, पानी बनाओ, बच्चे खिलाओ, बच्चल खिलाओ, बर्तन वर्तन मांजो ये, लेकिन घर से बाहर निकले के बाद संगठन में बैठो ना तो दिमाग आपे आप खुल जाए।
बात करें छत्तीसगढ़ में संगठन किस तरह से काम कर रही है, किस रूपरेखा के तहत काम कर रही है, क्या कुछ रणनीति है, अब तक क्या, क्या कितने कामयाबी मिली है, ये भी हम दर्शकों को बताना चाहेंगे।
ये काम अब छोटे नहीं, बहुत बड़े रूप में है। एक दस महिला ग्यारह महिला मिल के जोड़े, लेकिन आज वो महिला मन स्वयं सहायता समूह ही नहीं रह गए, अब ये एक कंपनी और सोसाइटी के रूप में धारण कर चुके हैं, जिसमें एक एक समूह में एक एक कंपनी में कहीं में अट्ठारह सौ महिला है, साढ़े सात सौ महिला है, आठ सौ महिला है, और मन छोटे छोटे रूप से हमन पहले काम करें चना मुर्रा और अचार बड़ी पापड़ लेके, लेकिन आज मछली पालन करना या जिमीकंद के काम करना या डेयरी चलत है, बड़े रूप में बकरी पालन चलत है, बड़े रूप में कृषि केंद्र चलत है और वन उपज के काम चलत है, मुर्गी पालन बड़े रूप में चलत है और छोटे मोटे जो काम है अचार बड़ी पापड़ तो चलते हैं, बाजार बाजार ठेका लेना है, साइकिल स्टैंड लेना, ऐसे बहुत सारा चीज़ है जेला हमन हा सबके सहारा से सबके सहयोग से हमन सब कुछ करत रहते।
जी, आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ एक ऐ-, ऐसा तबका है जहां पर, आ, ये नहीं सोच सकते कि, आ, महिलाओं को आगे बढ़ाया जाए नहीं बढ़ाया जाए, लेकिन छत्तीसगढ़ में एक आवाज़ आई जो लगातार महिलाओं को इस तरह के और इस तरह इस पैमाने पर कंपनियां खड़ा हो गई जो महिलाओं को आज रोजगार के साथ, शिक्षित के साथ, आत्मबल के साथ हौसलेमंदी बना रही है। दीदी, हम ये जानना चाहेंगे आपसे कि किस तरीके से ये काम कर रही है, वो तो हमें आ, आ, आपने बताया। आपने भी, आ, केबीसी में भी गई गई थी, क्या कुछ उसका भी सफ़र है, हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे।
ये तो कर्मवीर एपिसोड केबीसी के जो कार्यक्रम में वहाँ हमारे सदी के महानायक अमिताभ बच्चन जी के से वहाँ बुलाए रही से और जो सोनी चैनल है हमार, तो चैनल के उद-, के ही उद्देश्य और अमिताभ बच्चन जी जहाँ बैठ के हॉट सीट में बैठ के जो सवाल जवाब करते, शायद ये तो मोर बस सपना की तरह रहीस, काबर के जो देखो एकदम पढ़ लिख के जाते, परीक्षा दिला, दिला, दिलाना पड़ते और बहुत मेहनत करते वहाँ तक जाए बर।
जी।
लेकिन मोर जैसे आदमी में स्वयं कम, बहुत कम पाँचवीं सातवीं तक ही पढ़ाई करे हूँ, ओकर बाद वहाँ तक जाना एक मायने रखते। और ये सिर्फ कर्म के फल है, जो अच्छा काम करो तभी हमार महिला मन करें तभी वहाँ तक पहुँचे। और गेन तो ये नहीं रही से कि हम कुछ पैसा जीत के आ सकतन, हमार उद्देश्य ये रही से कि पचास लाख जीते जीते हन, लेकिन कभी नहीं सोचन कि हाँ पचास लाख जीते बर जाथन या हम सम्मान ले जाथन। हम जो महिला मन के जो तकलीफ है, जेकर आत्महत्या करते महिला मन या कहीं हताश हो जाते, तो केबीसी के माध्यम से सोनी चैनल में वहाँ हर सीट में मैं एकर करन गया कि कम से कम पूरे देश में पचास महिला भी जाग गए कि वो अपन खुद के डर ल भगा के आत्मनिर्भर बन जाए, वो अपन पति या अपन परिवार के भरोसा ना रखे, जिंदगी खुद जी सके। तो ये उद्देश्य से गए रहे हूँ। और पूरा भारत के छत्तीसगढ़ के जम्मो भाई बहनी मन के ताकत और ओकर आशीर्वाद से पचास लाख जीते ना। ये आज जे जगह में खड़े हैं वो वहाँ हमारे एक आश्रम बनत है जहाँ हमार बहनी मन हा ट्रेनिंग क्लास लगी, छोटे छोटे रूप में घर में भी रही के ओमन हा हजारों हजारों रुपये पैसा कमा सकते। तो ये ट्रेनिंग क्लास भी लगी और यहाँ आश्रम जेमे मैं स्वयं रहूँ एक साल के बाद में ये आश्रम ही मोर सब कुछ रही, परिवार के साथ तो पूरा परिवार वाले मन तो रही, लेकिन मैं वो महिला समूह के साथ में अपन परिवार बनाऊँ और जो मोर बाकी जिंदगी है जो अपन आश्रम में बिताऊँ।
तो फूलबासन दीदी बात करूँ तो अगर, अ, आपके इस, अ, दैविक कार्य में सरकार का कितना म-, अहम रोल है, क्योंकि जब एक नारी उठती है तो समाज पूरा सराहना करती है, साथ ही साथ सरकार का भी जिम्मा रहता है कि सरकार को अपने स्तर पर किस तरह से काम करना चाहिए, महिलाओं को उत्थान के लिए सरकार भी कर रही है, लेकिन आपके सा-, दैविक कार्य में सरकार का कितना, अ, सहयोग रहा है?
अ, अभी तक तो मैं यही कहूँ कि सरकार से हमन मदद नहीं ले हन और मोला लेना है ना कि एक माँ के ला भीख मांगे के समान है। वो चीज़ सब ला देखना चाहिए कि जो महिला कर्म करत है, अच्छा काम करत है, वो सरकार के काम ला गांव में पहुंचाते, गांव के काम ला सरकार तक, गांव की जो समस्या है सरकार तक पहुंचाते। तो ये चीज़ शासन प्रशासन ला देखना चाहिए कि कौन इंसान है जो निस्वार्थ भावना से सेवा करत है, तो ओकर मदद करना चाहिए। शायद अभी तक तो बीस इक्कीस साल से ऐसे कोई नहीं है जो आ, मदद कर सके।
जी।
और मैं काकरो पास भीख मांगना मोल पसंद नहीं है। मैं अभी तक मैं स्वयं नहीं गई हूँ कि मोला ये चीज़ दो करके। मैं स्वयं जो भी सम्मान राशि मिले लगभग करोड़ों रुपया पैसा, ये सब चीज़ धीरे धीरे ज़मीन खरीदना, महिला वाला ट्रेनिंग देना, जो भी खर्चा है तो अपन आश्रम में तो मोर अवार्ड जो है वो ओकरे से ही मैं अपन खर्चा करत रहता हूँ। और आज भी मोर पति गाय बकरी चराते, आज भी वो छोटे से घर में है हम, और वहीं रही के ही मैं पूरा महिला मला जगाए काम करता हूँ। सरकार ला ये चीज़ ला मैं यही चाहता हूँ कि भले हमला मत दे, लेकिन हर छत्तीसगढ़ के हर एक युवा ला, किसान भाई ला, महिला मन ला यहाँ ट्रेनिंग जो चलते सरकार के, तो यहाँ आके दिखाए, कंपनी में दिखाए कि महिला मन बिना शासन के सहयोग से भी कितना अच्छा कंपनी चलाते, डेयरी चलाते या मछली पालन करते, मुर्गी बकरी पालन करते।
जी।
तो वो एक अनोखा सरकार की जो योजना है, ट्रेनिंग देते कि ये मन आर्थिक स्थिति से महिला मन मजबूत बने, तो ट्रेनिंग के माध्यम से एक दिन ये मन मान लो घुमा देते हमारे माँ बमलेश्वरी फेडरेशन में, तो ओकर से बेहतर तरीका से महिला मन हा सीख सकते। काबर के पढ़ना लिखना एक अलग जगह है, पढ़ाई तो करते हर ट्रेनिंग देते तो एक पोस्टर में या एक पन्ना में या पेन में लिखा थे, लेकिन यहाँ आँख से देखी और मोला लगता है कि आँख से देखे वाले जो चीज़ है बहुत जल्दी सफल होती है।
जी।
और मैं तो पढ़े लिखे नहीं हूँ, लेकिन जे काम ला करता हूँ वो काम और महिला मन ला सौंपता हूँ तो एक आसानी से बहनी मन काम करते।
जी। आ, Phoolbasan दीदी का आखिरी सवाल है, काबर जाए के समय हो गए है। आ, आप मन के दैविक कार्य के आ, आखिरी पड़ाव कार्य का आप मन के का सपना है, कैसे देखना चाहते हो आप मन ये जो महिला जो समूह आप मन के बने हैं ओला?
ये मोर जो आने वाला समय है एक बहुत बड़े, अभी तक तो 2000 घर से मैं जैसे निकले हूँ तब से मैं जो चीज़ सपना देखे हूँ पूरा होते ही है, लेकिन आने वाला समय में मैं भविष्य में ही देखता हूँ कि हर एक महिला आत्मनिर्भर बन जाए, स्वयं के रोजगार में जुड़े। काबर की ज़िंदगी में कहीं कहीं नौकरी पर पढ़े लिखे भी लड़की है या युवा लड़का है, वो मन बेरोजगारी के कारण भटकत है और नशा के आदी हो जाते। मैं चाहता हूँ कि नौकरी से बढ़ के दुनिया में ए, नौकरी करने वाला तो नौकर कहला ही, लेकिन रोजगार करने वाला एक नौकर नहीं मालिक बनी है, वो चार जन ला ओन ला रोजगार भी दे सकते।
जी।
तो ये कर कारण मोर ये कहना है कि गांव में ही हम सब चीज़ें, गांव में जो सामान हम खरीदत हन ओला गांव में हम लगान एक छोटे पोषण आहार बाड़ी के रूप में, जहाँ हर धनिया मिर्ची हल्दी जो हमार जरूरत सामान है वो चीज़ ला हमन पूरा कर सकन, जैसे दाल चावल गेहूँ है वो पूरा कर सकन। और साथ में लड़की मन बर मैं यही सोचत हूँ कि रोजगार तो पूरा महिला मन करही, लेकिन ये लड़की जे मन ला भी आत्म सुरक्षा के ट्रेनिंग देत हूँ, वो बेटी मन हर जगह जगह में जाके कहीं भी का कोई भी बेटी के साथ कुछ भी कुछ होते, कुकर्म होते, अत्याचार होते, तो ये बेटी मन ह जाके खड़े हो और ओला बिल्कुल सबक मिलना चाहिए जेकर साथ में अत्याचार होते। काबर के बहुत सहन सह गेन, काबर की स्कूल में हमन सुरक्षित नहीं है लड़की मन, बाहर में भी सुरक्षित नहीं है, और समाज में भी कहीं भी बाहर जाते लड़की मन तो सुरक्षित नहीं है। तो इतना ताकतवर बन जाए तो खुद काकरो माँ बाप की जरूरत पड़े ना शासन प्रशासन की जरूरत पड़े, खुद अपन रक्षा वो बेटी कर सके।
जी, आप मन का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मन खास चर्चा में शामिल हो। तो अपने रक्षक आप जाग सके तो जाग, ये कुछ ऐसी पंक्तियों को लेकर के फूलबासन दीदी है वो लगातार लोगों को जागरूक कर रही है और महिलाओं को कैसे आत्मनिर्भर बनाए इसकी बात हमने आज यहाँ सीखा। ये थे हमारे साथ छत्तीसगढ़ की एक ऐसी महिला जो आज लाखों महिलाओं के लिए प्रेरणा बन चुकी है। कैमरा पर्सन हितेश साहू के साथ RJ न्यूज़ के लिए टीकेश वर्मा, राजनांदगांव, छत्तीसगढ़।